तो hello everyone, welcome to Target for IQ। तो देखिएगा, आज हम डिस्कस करेंगे झारखंड judiciary में जो आपका हिंदी लैंग्वेज का PAPER आता है उसके बारे में, और उसमें जो आपके टॉपिक्स होते हैं उनको कैसे करेंगे, थोड़ा सा विस्तार से इसमें चर्चा हम करने जा रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बाकी कोई प्रश्न पस, आपका बचता है तो उसको ज़रूर बताइएगा, ठीक है। मेनली अगर हम बात करें झारखंड judiciary में जो आपके टॉपिक आते हैं वो चार टॉपिक आते हैं आपके। एक तो आपका निबंध होता है, ठीक है, ऐसे होता है, और फिर आपका एक होता है आपका संक्षेपण या सारांश, और एक होता है आपका ट्रांसलेशन मतलब अनुवाद, और एक होता है भाव अनुवाद यानी कि पैराफ्रेज, ठीक है, भावानुवाद। अब इसमें एक एक जो भी चारों प्रश्न हैं इसमें मैं विस्तार से डिस्कस करूंगा चारों प्रश्नों को, ठीक है। आपको कहीं पर इसमें कोई प्रश्न बचेगा नहीं। और एक बात और है कि जो भी आपका ये सब्जेक्ट है, हिंदी लैंग्वेज का जो सब्जेक्ट है, ये अपने आप में मार्जिन सब्जेक्ट है, क्योंकि आप इसमें थोड़ा सा समय दे करके उसमें एक अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं। लैंग्वेज का तो आपका किसी भी judiciary में आए, और हिंदी लैंग्वेज हो या इंग्लिश लैंग्वेज हो, ये ऐसे मार्जिन सब्जेक्ट होते हैं, अगर इनको हम थोड़ा थोड़ा समय दें तो यहाँ से बहुत चीज़ें हमारी क्या होती हैं, बूस्टअप हो जाती हैं। मार्क्स तो गेन होते ही हैं, और कुछ चीज़ें क्या होती हैं हमारी अच्छी पकड़ में आ जाती हैं। अगर आप इंग्लिश medium से हैं तो भी चिंता ना करें, आज ये वीडियो देखेंगे तो बिल्कुल चिंता मुक्त हो जाएंगे आप लैंग्वेज को लेकर के, ठीक है। देखो, चार निबंध आपके पूछे जाते हैं, चार में से एक करना होता है। इसमें चार निबंध पूछे जाएंगे, चार में से एक करना होगा। इसमें सिंपल सी बात करें तो निबंध या तो 600-700 शब्दों में इतना चलता है, और कोशिश करेंगे हम तो 1000-1200 शब्दों में, और आप भी कोशिश करिएगा उसको कम से कम 1000 शब्दों में तो लिखें, ठीक है। बाकी टेस्ट होंगे जैसे जैसे आपको पता चलता रहेगा वो। अब निबंध में अगर झारखंड के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक मिला जुला रहता है। करंट भी आपके कुछ सोशल मुद्दे होते हैं, सामाजिक मुद्दे होते हैं, या कुछ चर्चित एक तरीके से व्यक्तित्व होते हैं, उस पर भी कभी कभार निबंध देखा गया है। तो सिंपल सी ये टेक्निक कैसे अप्लाई करनी है कि निबंध के लिए हमें ज़्यादा सोचना ना पड़े, उसका सिंपल फंडा यही है। जब भी आप जुड़ेंगे तो एक हम Target रहता है कि हमारा एग्ज़ाम से पहले पहले, मतलब एग्ज़ाम क्या फॉर्म से पहले पहले हम 10-12 निबंध कर लें अपने, 10-12 निबंधों में हम निकल जाएं आराम से, कि हाँ इतनों में निकल जाएं, और फिर एग्ज़ाम टाइम में हम उनमें से 4-5 सेलेक्ट कर लें कि इन पर ख़ास फोकस रखना है। निबंध करने का तरीका हमारा यही रहेगा। सारी क्लास तो ऐप पर होंगी आपकी।
बाकी टेस्ट भी होंगे, रिकॉर्डेड भी रहेंगी। तो निबंध हम जब भी करेंगे तो उसमें यह नहीं है कि आपको हाँ, एकदम से पीडीएफ दे दिया और बस हो गया निबंध। अच्छे से डिस्कस करेंगे कैसे उसकी आप भूमिका बनाएंगे, क्या उसका बैकग्राउंड है, कुछ हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड है, कैसे आप कर सकते हैं। देखो निबंध का क्या है, निबंध हम जब भी करें किसी विषय पर, पहला तो यही है कि एक दो मिनट दें कि हाँ इन चार निबंध दिए हुए इसमें से एक पर लिखना है, किस पर हम अच्छा लिख सकते हैं। जिस पर भी लिखें तो उसका एक थोड़ा सा परफॉर्मा आप बना लेंगे कि हाँ मुझे इसके बारे में क्या क्या लिखना है, इस शब्द का अर्थ क्या है और इसकी कुछ ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है या नहीं, इसके कुछ सकारात्मक या नकारात्मक, इसके पक्ष में विपक्ष में कुछ तर्क है या नहीं, भारत की दृष्टि में अंत एक तरीके से देखें इसके में क्या हो रहा है भारत की दृष्टि से, भारत क्या इस योजनाओं पर या जो भी निबंध है उस पर क्या कर रहा है, इंटरनेशनल कुछ है इसमें, रिपोर्ट्स वगैरह है, कुछ लेटेस्ट करंट का कोई मुद्दा है जो इसमें हम ऐड कर सकते हैं। फिर लास्ट में निष्कर्ष के तौर पर सकारात्मक रूप से हम उसको फिनिश करने की कोशिश करते हैं। तो सिंपल बात है कि बहुत आसान टॉपिक है कुल मिला के, इतना हार्ड नहीं है। फिर संक्षेपण और भावानुवाद, अगर हम देखें संक्षेपण को तो संक्षेपण मतलब गद्यांश, और ये आपके ना अगर अर्थ निकालना आप आ, आता है आपको धीरे धीरे, मैं फिर कह रहा हूँ दैनिक जागरण हो या कोई सा PAPER हो, उसका संपादकीय पेज आप पढ़ना शुरू कर दें, उससे आपकी बहुत चीज़ें कवर होंगी, शब्दों की सीमा आपके पास अथाह हो जाएगी। थोड़ी सी आपको अगर आपकी हिंदी वीक है तो आपको वहाँ पर ना लिख, जैसे आप अंडरलाइन कुछ चीज़ों को पढ़ते हुए चलेंगे तो कुछ मात्राओं का आपको पता चलेगा कि हाँ इस शब्द पर कैसी मात्रा लगती है। शब्द तो एक स्थित मतलब एक स्थिर शब्द है, ये तो है नहीं कि डेली डेली नए नए शब्द बन रहे हों, वही शब्द घूम फिर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ से आपकी एक तरीके से हिंदी में शुद्धिकरण भी शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है शुद्धिकरण होना शब्दों का। अब ऐसा नहीं कि छोटी की मात्रा लगनी थी बड़ी की लगा दी, पता चला बिंदी लगनी थी वो नहीं लगाई, तो छोटी छोटी गलती होती है जो आपके इसी माध्यम से दूर होती रहेंगी, बाकी हम भी आपको बताते रहेंगे। तो संक्षेपण होता है, भावानुवाद होता है, दोनों में अर्थ निकालना होता है। और संक्षेपण में बेसिकली वन बाई थर्ड शब्द होते हैं लगभग, और भावानुवाद में लगभग उतने ही शब्दों में हम उसका भाव प्रदर्शित करेंगे कुल मिला के कि ये जो कहना चाह रहा है वो कहना क्या चाह रहा है, कि आखिरकार उसकी भावना है क्या, ठीक है। बाकी अनुवाद ये आपका इंग्लिश का है कि आपको ट्रांसलेशन दिया जाएगा, या तो हिंदी में इंग्लिश में आपको उसको चेंज करना है। तो आपका ग्रामर का पोर्शन हो जाता है इंग्लिश का, वो आप जैसे बैच कर रहे होंगे वहाँ से कवर हो जाएगा। हालांकि प्रैक्टिस के तौर पर आपको ये दे दिए जाएंगे, आप वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा Target रहेगा कि हम सारी चीज़ें तय समय सीमा पर कर लें, ये नहीं कि ज़्यादा टाइम दें इन चीज़ों को, हम जितनी कम से कम समय हो सकता है उतने कम से कम समय में करेंगे और कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट लगाएं इसके।
आप भी कोशिश करिएगा और ऑलरेडी बैचेस चल रहे हैं इसके आपके, तो उसमें आप एनरोल हो सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी क्लासेज हैं, सारी क्लासेस आपको बता दी हैं, ऐप पर हैं सारी। डिस्क्रिप्शन नंबर मिलेगा आपको, वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं पिछहत्तर पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर, ठीक है। बाकी कोई कमेंट्स है, कोई कोई प्रश्न है आपका तो बता सकते हैं कमेंट करके। Thank you so much.